Hello everybody, welcome back to my YouTube channel. और आज के वीडियो में हम लोग डिस्कस करेंगे यमुना रिवर सिस्टम और BRAHMAPUTRA RIVER SYSTEM के बारे में। पिछले वीडियोस को आई होप कि तुम देख कर आए हो। इससे पहले कि हम यमुना रिवर सिस्टम को समझे बेटा, आई होप कि तुम, अ, गंगा के बारे में पूरी तरीके से समझ गए हो, बट दो इंपॉर्टेंट एमसीक्यूज थे जो मैं बताना भूल गई। देखो, गंगा को बहुत सारे ट्रिब्यूटरीज आकर के जुड़ते हैं, कुछ राइट से कुछ लेफ्ट से। गंगा को जो सबसे लंबा ट्रिब्यूटरी है, जब हम लॉन्गेस्ट बोलते हैं, लंबा बोलते हैं, तो हम लेंथ के हिसाब से बात करें, लंबाई के हिसाब से बात करें, तो गंगा की लॉन्गेस्ट ट्रिब्यूटरी कौन सी है? प्लीज़ लिख लो इसको, लॉन्गेस्ट ट्रिब्यूटरी ऑफ गंगा क्या लगता है? यमुना रिवर। वही यमुना रिवर राज में जाकर, वही यमुना रिवर जो प्रयागराज में यूपी में जाकर गंगा से मिलती थी, राइट बैंक ट्रिब्यूटरी है। और अगर लार्जेस्ट कोई बोलता है ना, तो लार्जेस्ट वो हमेशा बात करता है पानी के वॉल्यूम के हिसाब से कि कितना पानी है, तो कौन सा ट्रिब्यूटरी लार्जेस्ट ट्रिब्यूटरी है? वो यमुना नहीं है। लार्जेस्ट ट्रिब्यूटरी ऑफ गंगा अगर कोई पूछता है तो तुम बोलोगे घाघरा। याद आ रहा है घाघरा बनाया था मैंने यूपी में, लेफ्ट से आकर के जुड़ रहा था, है ना, तो वही। तो गंगा की लॉन्गेस्ट ट्रिब्यूटरी यमुना है जो राइट से आके जुड़ती है, और लार्जेस्ट पानी के हिसाब से, क्योंकि पानी का मात्रा बहुत ज़्यादा है, वो है घाघरा। ठीक है, ये सारी बातें डिस्कस हो चुकी थी। अब यमुना रिवर पे आते हैं। देखो ये मिटा रही हूँ मैं, यहाँ पे देखो, यमुना रिवर समझने के लिए हम लोगों को गंगा का थोड़ा सा पैटर्न तो ड्रॉ करना ही पड़ेगा, क्योंकि अल्टीमेटली यमुना उसी से जाके जुड़ी थी। देखो इस तरीके का गंगा बहुत इंपॉर्टेंट है, उसका थोड़ा तुमको डायरेक्शंस वगैरह कैसे रिवर बढ़ रही है वो थोड़ा जानना पड़ेगा। But Yamuna is not so much important, but for you to visualise, कि तुम विजुअलाइज कर पाओ, समझ पाओ, मैं यहाँ पे ड्रॉ करके दिखाऊंगी। तुम्हारा मन है कि तुम भी ड्रॉ करो ताकि जब इसको सामने देख करके पढ़ो तो ज़्यादा अच्छे से समझ में आए, तो ड्रॉ कर सकते हो मेरे साथ। कॉपी पेन निकाल लो, ड्रॉ करो। दीदी यहाँ पे आपने बताया था गंगोत्री ग्लेशियर, सपोज यहाँ पे आप ड्रॉ कर रही हैं, और यहाँ से निकल रहा था एक स्ट्रीम जिसका नाम है भागीरथी, बता चुकी हूँ। और रिवर का डायरेक्शन हमेशा मार्क करना है। यहाँ से एक और ग्लेशियर है सतोपंथ ग्लेशियर, सतोपंथ ग्लेशियर, यहाँ से एक रिवर का स्ट्रीम निकल रहा है, that is Alaknanda. Yes, can you tell me? अच्छा मैं यहाँ पे स्मॉल लेटर्स का खुद ही यूज कर रही हूँ, ऐसे नहीं करना है, capital letters. Can you tell me Alaknanda और भागीरथी जहाँ मिलते हैं उस पॉइंट का नाम क्या था? देवप्रयाग, और वहीं पे नाम पड़ गया था गंगा। Very right. आगे हरिद्वार आया था जहाँ पे river Ganga, yes tell me दीदी, प्लेन्स में एंटर कर गई थी। फाइनली यूपी में हम लोग आ गए। यूपी में एक पॉइंट था प्रयागराज।
ये अभी मेरे लिए इंपॉर्टेंट है। क्यों दीदी? क्योंकि सारा किसी किस्सा इसी से जुड़ा हुआ है। दीदी यहाँ पे एक ग्लेशियर है, इसका नाम है यमुनोत्री ग्लेशियर, और इसी ग्लेशियर से एक रिवर निकलती है जो प्रयागराज में जाकर गंगा से मिल जाती है, और यही गंगा की सबसे लंबी लॉन्गेस्ट ट्रिब्यूटरी है यमुना। तो मैं क्या बोल सकती हूँ कि यमुना रिवर का अगर कोई मेरे से सोर्स पूछ ले, अब सोर्स आई होप तुम सब समझते हो दीदी, Yamunotri, no doubt with that, Yamunotri glacier, ठीक है, वेरी गुड। अब हम देखना चाहेंगे यमुना के कुछ ट्रिब्यूटरीज। अब ट्रिब्यूटरीज में सबसे पहले मैं देखूंगी राइट बैंक। अब तुम मुझे बताओ, अगर यमुना ऐसे फ्लो हो रही है तो उसके राइट वाले कौन होंगे? ये होंगे, यहां से जो जुड़ेंगे उनको राइट बैंक बोलेंगे हम लोग। बिल्कुल सही हो तुम बेटा। यहाँ पे महाराष्ट्र के करीब एक माउंटेन रेंज है, याद आ रहा है कुछ भी? यस दीदी याद आ रहा है। सेंट्रल हाईलैंड का एक पार्ट था विंध्या रेंज, विंध्या रेंज, ठीक है। यहां से एक रिवर निकलती है जो जाके यमुना में जुड़ती है, राइट की तरफ से जुड़ रही है, यानी राइट बैंक ट्रिब्यूटरी, और इसका नाम है चंबल। तो यानी दीदी चंबल नाम आप लिख दीजिए। जस्ट यहाँ पे एक और माउंटेन रेंज है, कुछ याद है दीदी? अरावली, याद आना चाहिए, oldest fold mountain of India है ना, बता चुकी हूँ सब कुछ। ये ऐसे निकल के चंबल में जाके कनेक्ट हो जाता है, ऐसे नहीं, थोड़ा सामने क्यों लेके जाओ, ऐसे कनेक्ट होता है। इसका नाम है बनास। लेकिन अल्टीमेटली इसका भी पानी तो यमुना में ही जाएगा, इसलिए इसको यमुना का ही ट्रिब्यूटरी मान लेते हैं बनास, ठीक है। चंबल का भी ट्रिब्यूटरी बोल सकते हैं दीदी, हाँ बोल सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं है। बट अल्टीमेटली देखो हम लोग यमुना का बात कर रहे हैं तो यमुना के ट्रिब्यूटरी में बनास को भी कंसिडर किया जाए, ठीक है। यहाँ से एक रिवर जुड़ती है, इसका नाम है बेतवा, तो ये भी राइट से ही जुड़ रही है तो बेतवा, बेतवा। फिर यहाँ से एक और नदी जुड़ती है, that is केन, ये भी राइट से जुड़ रही है तो राइट बैंक ट्रिब्यूटरी, ठीक है। लेफ्ट में हमारे बुक में ऐसा कोई नाम नहीं दिया हुआ, लेकिन तुम एक नाम याद रखो क्योंकि आने को तो आ ही सकता है ना, चांसेस वैसे नहीं होता है, ठीक है। जब यमुना के बारे में पूछता है तो वो राइट और लेफ्ट को स्पेसिफाई नहीं करता है, वो ट्रिब्यूटरीज बोल देता है। तो हम राइट बैंक में जो नाम पता है वो लिख देते हैं, लेकिन लेफ्ट के केस में भी एक नाम याद रखो, है ना, हम लोग क्यों रिस्क लें।
क्या नाम याद रखेंगे दीदी? ट्रिब्यूटरी, एक ही नाम लिखो, टोन्स। टोन्स कुछ यहाँ पे जुड़ता है, मैं नाम मिटा, मिटा रही हूँ यहाँ पे, कुछ इस तरीके से ऐसे जुड़ता है। तो देखो ना, यमुना रिवर ऐसे बह रही है, ऐसे आके जुड़ रहा है, लेफ्ट से आके जुड़ रहा है टोन्स, तो ये राइट, लेफ्ट बैंक ट्रिब्यूटरी हो गया। That's all, बस इतना ही था यमुना के लिए, ठीक है। तो इसको एक बार विजुअलाइज करने के लिए मैं तो कहूँगी कॉपी में ज़रूर ड्रॉ करो, जल्दी याद होंगी, ठीक है। देखो चंबल का ओरिजिन कहाँ है, चंबल का सोर्स कहाँ है, विंध्या रेंज। बनास का सोर्स कहाँ है, अरावली रेंज। ये सारी बातें भी हैं यहाँ पे, ठीक है, ओके। अब हम लोग डिस्कस करते हैं BRAHMAPUTRA RIVER SYSTEM, और इसके बाद हमारा नॉर्थ इंडियन रिवर्स कवर हो जाएगा, फिर हम लोग साउथ इंडियन रिवर्स की ओर बढ़ सकेंगे। देखो बेटा BRAHMAPUTRA RIVER SYSTEM, ये भी हमारे लिए इंपॉर्टेंट है, यहाँ से एमसीक्यूज वगैरह आ सकते हैं बेटा, ध्यान से देखना। सबसे पहले देखो, तुम लोग जानते हो कि दीदी India में जो तिब्बत वाला इलाका था, जहाँ कैलाश रेंज था, जहाँ संगे खबाब ग्लेशियर था, उसी के बगल में एक और ग्लेशियर है। प्लीज़ नाम अजीब सा लगेगा बट ऐसे नहीं ड्रॉ करते, एक छोटा सा ड्रॉ करते, ठीक है, ज़्यादा बड़ा नहीं, मतलब है तो ग्लेशियर ठीक ठाक है बट यहाँ पे ड्रॉ करने के लिए थोड़ा अच्छा लगे इसीलिए। इसका नाम है इस ग्लेशियर का, फनी है लेकिन तिब्बत के इलाके में है, चेमायुंगदुंग, चेमायुंगदुंग ग्लेशियर, इसलिए मुझे याद भी रहता था, ठीक है। तिब्बत के इलाके में, कैलाश रेंज के जस्ट थोड़े से नीचे की तरफ। यहाँ से एक नदी निकलती है और ऐसे बहती है, इतना ऑफकोर्स स्ट्रेट नहीं बहेगी, थोड़ा इधर उधर, बट हम यहाँ पे ऐसे ही ड्रॉ करेंगे। इस नदी का नाम बेटा याद रखो, सैंगपो, टी साइलेंट है, सैंगपो, ठीक है। सैंगपो नदी जो है ऐसे टर्न लेके अरुणाचल प्रदेश की तरफ एंटर करती है। एंड I hope कि अरुणाचल प्रदेश जब मैं बोलती हूँ तुम्हारे दिमाग में एग्जैक्टली वो लोकेशन सामने आ जाता है। अरुणाचल प्रदेश में ऐसे टर्न लेती है, ठीक है। तो जब अरुणाचल प्रदेश में ये आ रही है फाइनली, मान लो ये है अरुणाचल प्रदेश का इलाका, इस तरीके से मैं, अ, मार्क कर लेती हूँ, मान लो ये पूरा यह है अरुणाचल प्रदेश, शॉर्ट में लिख दो एपी, आंध्र प्रदेश में समझ लेना अरुणाचल प्रदेश। जो फाइनली एंटर करती है तब इसका नाम होता है दिहांग, ठीक है। फिर अरुणाचल प्रदेश से चलते चलते ये एंटर करती है आसाम में। आसाम में कुछ रिवर्स के मिलने के बाद इसका नाम पड़ता है BRAHMAPUTRA. अभी मैं बताऊंगी वो रिवर्स कौन कौन से हैं, सब मैं बताऊंगी, ठीक है। आसाम के बाद ये एंटर करता है बांग्लादेश में।
और बांग्लादेश में इसी का नाम पड़ जाता है जमुना, नॉट यमुना, यमुना का बात नहीं कर रही हूँ, जमुना, ठीक है। और बांग्लादेश के बाद हम लोग देखेंगे कि क्या होता है, ठीक है। तो अच्छा, एग्जाम में अगर क्वेश्चन आता है, मैं यहाँ पे लिख नहीं पाऊंगी तो मैं ओरली बताऊंगी, ठीक है, तो तुम लोग नोट डाउन कर लेना। वैसे तो ये पूरा रिवर ही ब्रह्मपुत्र है, लेकिन ब्रह्मपुत्र एक स्पेसिफिक लोकेशन पे इसका नाम रखा गया है। अरुणाचल प्रदेश में इसको दिहांग बोल रहे थे, उससे पहले इसको सैंगपो बोल रहे थे, तो अलग-अलग नाम है अलग-अलग जगह में। लेकिन एज अ होल अगर तुम थोड़ा सा इजी तरीके से समझो तो है तो ये सारे ही ब्रह्मपुत्र ही है, पूरा ब्रह्मपुत्र ही चल रहा है, बट इसका नाम अलग-अलग रखा गया है। होता है ना, एक भगवान बहुत सारे नाम होते हैं, है ना, तुम चाहे काली बुलाओ, चाहे पार्वती बुलाओ, चाहे जो बुलाओ, उसी तरीके से भाई है तो एक ही नदी, अलग-अलग लोकेशन पे अलग-अलग नाम है। तो अगर एग्जाम में क्वेश्चन आता है, मैं यहाँ लिख रही हूँ बट इसको अभी मैं मिटा भी दूंगी। अगर एग्जाम में क्वेश्चन आता है कि ब्रह्मपुत्र रिवर का नाम तिब्बत के इलाके में, या सबसे पहले ब्रह्मपुत्र रिवर का सोर्स कहाँ है, सोर्स कौन से ग्लेशियर में बताओ तो, चेमायुंगदुंग ग्लेशियर। फिर पूछा जाएगा कि ब्रह्मपुत्र रिवर जो है इसका नाम तिब्बत के इलाके में क्या है, तिब्बत के इलाके में, तो देखो ना लिखा है सैंगपो। इस रिवर का नाम अरुणाचल प्रदेश में क्या है, दिहांग। आसाम में क्या है, ब्रह्मपुत्र। बांग्लादेश में जमुना। पर दीदी हम जानना चाहेंगे कि अभी आप जस्ट बोल रही थी कि कुछ रिवर से मिलने के बाद इसका नाम ब्रह्मपुत्र पड़ेगा, इसका वो रिवर्स कौन-कौन से हैं, अभी हम लोग ट्रिब्यूटरीज वाले पार्ट में डिस्कस कर रहे हैं। ये वाली बातें क्लियर है कि सेम नदी चल रहा है जिसका सोर्स है चेमायुंगदुंग ग्लेशियर। तो एग्जाम में अगर क्वेश्चन आता है ना कि ब्रह्मपुत्र रिवर का सोर्स कहाँ है, तो चेमायुंगदुंग ग्लेशियर ही लिख कर आना है। इसको तिब्बत में सैंगपो बोल रहे हैं, अरुणाचल प्रदेश में दिहांग, कुछ रिवर्स के मिलने के बाद आसाम में ब्रह्मपुत्र एंड फाइनली बांग्लादेश में जमुना, ये नाम से जाना जा रहा है। अब यदि हम समझना चाहेंगे कि इस रिवर जो ब्रह्मपुत्र है इसके इंपॉर्टेंट ट्रिब्यूटरीज क्या-क्या हैं। देखो, अगर तुम लोग मेरा वीडियो बहुत पहले से फॉलो कर रहे हो, स्टार्टिंग से देख रहे हो, तुम लोग जानते हो कि मैंने बताया था कि एक हिमाद्री रेंज है हिमालय का, जिसका ईस्ट मोस्ट पॉइंट कौन सा था, मैंने बताया था वेस्ट में तो नंगा पर्वत था और ईस्ट में नमचा बरवा। तो भाई नमचा बरवा की पहाड़ों से एक डीप सा गॉर्ज कट करके, बहुत ही you know deep सा एक क्रैक कट करके ये सैंगपो रिवर अरुणाचल प्रदेश में एंटर करता है। ये बात याद रखना है, ठीक है। ये तो हम लोग के बुक में भी लिखा है, ये याद रखना है। अच्छा दीदी, कौन कौन से इंपॉर्टेंट ट्रिब्यूटरीज हैं जो आ करके ब्रह्मपुत्र से मिलती हैं? देखो, पहली बात तो तुम लोग ये नाम पहली बार नहीं सुन रहे हो। आसाम का ये जो स्टार्टिंग का पॉइंट है ना, ये नाम तुमको याद है? स्टार्टिंग का पॉइंट का नाम क्या था? इसका नाम है सदिया, ठीक है। स्टार्टिंग का पॉइंट मतलब आसाम का एकदम स्टार्टिंग का पॉइंट का नाम है सदिया और एंड का पॉइंट का नाम है धुबरी। सदिया के बाद यहाँ से बस तिब्बत के इलाके से ही ऐसे दो रिवर्स आके ऐसे करके जुड़ जाते हैं BRAHMAPUTRA से, एक ही पॉइंट पे ऐसे जुड़ जाते हैं। इनका नाम क्या है दीदी? बहुत इंपॉर्टेंट है नाम। इसका नाम है दिबांग, नॉट दिहांग, कंफ्यूजन यहीं पे हो जाता है। और इसका नाम है लोहित। सांगपो रिवर अरुणाचल प्रदेश में एंटर की, वेरी राइट, तब इसका नाम था दिहांग, दिहांग। फाइनली आसाम में दो रिवर्स आ करके, तो तुम लोग बोल सकते हो कि दीदी अगर BRAHMAPUTRA ऐसे बढ़ रहा है, डायरेक्शन ऐसे है, तो ये सारे रिवर्स लेफ्ट से आके जुड़ रही हैं, तो इसके लेफ्ट से दो रिवर्स आके ऐसे जुड़ जाती हैं, दिबांग और लोहित। तो दिहांग जो बढ़ते हुए आ रहा था, दिहांग जो बढ़ते हुए आ रहा था, जब वो दिबांग, जब वो दिबांग और लोहित के साथ मिल गया, तब उसका नाम पड़ा BRAHMAPUTRA। समझ में आ रहा है? तो अगर एग्जाम में क्वेश्चन आता है कि BRAHMAPUTRA नाम किन रिवर्स के मिलने से पड़ता है, दिबांग, दिहांग और लोहित। जब ये सारे रिवर्स मिल जाते हैं आसाम में, तब जाकर के रिवर का नाम पड़ता है BRAHMAPUTRA। Is it clear? ठीक है। अच्छा दीदी, देखने से पता चल रहा है कि ये सारे के सारे लेफ्ट ट्रिब्यूटरीज हैं, लेफ्ट बैंक ट्रिब्यूटरीज हैं, नो डाउट। और भी कुछ कुछ लेफ्ट बैंक ट्रिब्यूटरीज हैं, हम लोग देख लेते हैं। यहाँ पे एक और ट्रिब्यूटरी जो ऐसे आके जुड़ जाता है, that is Dhansiri. Dhansiri, Kopili, Dhansiri, Kopili, ऐसे जो यमुना चल रही है ऐसे ऐसे करके इससे जुड़ेगा, ऐसे बहुत ही दूर से रिवर आएगा। मेघना, नाम सुना होगा तुमने, मेघना, तो ये भी है यहाँ पे तरीके से। तो अगर एग्जाम में क्वेश्चन आता है कि BRAHMAPUTRA रिवर के लेफ्ट बैंक ट्रिब्यूटरीज क्या क्या है, तो तुम क्या क्या लिख सकते हो? जैसे दिबांग है, लोहित है, धनसिरी है, कोपिली है, मेघना है। कुछ राइट बैंक वालों को भी आप बता दीजिए। मैप पॉइंटिंग नहीं आएगा, ठीक है, मैप पॉइंटिंग यहाँ से BRAHMAPUTRA से नहीं आएगा, बट तुमको विजुअलाइजेशन हो पाएगा, ठीक है। अच्छा, एक, एक बच्चा था, I don't remember, I think उसका कमेंट भी होगा वन ऑफ द वीडियोस में, वो मेरे को बोलता है कि I don't like your teaching at all, जितना है बुक में उतना ही पढ़ाइए, एक्स्ट्रा मत पढ़ाइए, ये वो। बेटा अगर तुमको नहीं देखना है, तुमको बस जितना मैं पढ़ा रही हूँ, जितना बुक में है उतना ही पढ़ना है, I think my video is not for you, because my ultimate motive is not just to make you mug up things and go in the exam hall और वॉमिट करके आ जाओ। उससे तुम्हारा क्या फ़ायदा हुआ? जब तक India के चैप्टर को पढ़ते हुए ये फील नहीं हुआ कि दीदी मुझे बहुत अच्छा लग रहा है ये पढ़ के, जब तक हिस्ट्री के किसी चैप्टर को पढ़ के ये फील नहीं हुआ कि दीदी अच्छा लग रहा है, तब तक मेरा मोटिव कंप्लीट नहीं हुआ। तो अगर तुमको नहीं समझ में आता, if you don't like my teaching then don't watch. I am not at all forcing anybody. If you are liking it, you are sharing it with your friends. इसलिए तो आज हज़ार सब्सक्राइबर से भी ऊपर हो पाया है। हम्म? तो if somebody does not like the way I teach, either put it on a 2x mode and listen to everything that I've said, or don't listen at all. That's all. यहाँ पे मैं गुस्सा नहीं हो रही हूँ, बट यहाँ पे मैं जनरलाइज फैक्ट बोल रही हूँ कि भाई नहीं देखना है तो मत देखो, ठीक है। मेरा सिर्फ मकसद नहीं यहाँ पे बस आकर के कुछ रट रटाएगा ऐसे लिखवा दूँ हो जाएगा। अरे भाई समझने के लिए तो बता रही हूँ। मेरा क्या, मेरा, मेरा क्या जाता है भाई, मैं यहाँ पे चार मिनट का भी वीडियो बना सकती हूँ, चालीस मिनट का भी बना सकती हूँ। मैं टाइम लगा के क्यों बना रही हूँ? सो that तुम लोग समझो, ठीक है। मैं तब तक समझाती रह जाती हूँ एक ही चीज़ को जब तक मुझे सेटिस्फैक्शन ना मिले। ये मेरा तरीका है पढ़ाने का। If you don't like then don't watch, that's the simplest way. ये रिवर जो है ना, ये इस तरीके से ऐसे आता है और जमुना से जाकर कनेक्ट हो जाता है। ये रिवर ऐसे फ्लो होता है और जमुना से जाकर कनेक्ट हो जाता है। वैसे ये इलाका मैंने क्या बना दिया, सिक्किम का इलाका बनाया। तो सिक्किम एग्जैक्टली तो इस लोकेशन पे नहीं है, देखो, क्योंकि सांगपो मैंने पूरा इतना बड़ा बना दिया है, पर तुम आइडिया समझ पा रहे हो कि दीदी सिक्किम के इलाके से, ठीक है, क्योंकि मैंने बहुत ही विस्तार में बता दिया है। चेमायुंगदुंग ग्लेशियर तो बहुत लेफ्ट में होगा, क्योंकि ये मैं पूरा का पूरा India के नॉर्थ ईस्ट का पार्ट डिस्कस कर रही हूँ, तो ये वाला हिस्सा तो बहुत ही लेफ्ट में होगा India के। है, तुम लोग समझ पा रहे हो? देखो इतना छोटे पार्ट पे जरा फोकस करो। मतलब मैं ये बोलना चाह रही हूँ कि BRAHMAPUTRA तो पूरा का पूरा यहाँ से निकल के ऐसे फ्लो हो रहा है, तो देखो ये वाले हिस्से से एक रिवर निकलता है जो जमुना में जाके कनेक्ट होता है BRAHMAPUTRA से। तो यही मैं बताने की कोशिश कर रही हूँ। तो ये चेमायुंगदुंग बहुत लेफ्ट में होना चाहिए था, बट ठीक है, समझो। सिक्किम से एक नदी निकलता है जो जाकर इस तरीके से, इस तरीके से जाकर के BRAHMAPUTRA में जुड़ता है, जमुना में जुड़ता है, सो एज टू से। इसका नाम है तीस्ता, ठीक है। एग्जाम में क्वेश्चन आता है कि तीस्ता किसका, किसका ट्रिब्यूटरी है, तो तीस्ता जो है BRAHMAPUTRA या जमुना का ट्रिब्यूटरी है, ठीक है, ये बात याद रखना है। अच्छा, ये बात ही भी बता दी। तो लेफ्ट राइट बैंक में ये भी कवर हो जाते हैं। तुमको अगर याद हो तो पिछले वीडियो में ही मैं बता रही थी गंगा के बारे में। गंगा के एंड में जाके दो डिस्ट्रीब्यूटरीज हो गए थे, एक वेस्ट बंगाल में घुस रहा था, एक बांग्लादेश में एंटर कर गया था। वेस्ट बंगाल में जो घुसा उसका नाम था भागीरथी हुगली, और जो बांग्लादेश में घुसा था उसका नाम था पद्मा। तो वो घुसा हुआ रिवर यहाँ पे आके ब्रह्मपुत्र से जुड़ता है, इसका नाम है पद्मा, ठीक है। तो दीदी जमुना, देखो जमुना नेम बहुत कम यूज किया जाता है, हम लोग ब्रह्मपुत्र ही ब्रह्मपुत्र ही बोलते हैं, बट करेक्ट तो जमुना ही है, ठीक है। जमुना, पद्मा, मेघना, या कहीं कहीं लिखते हैं ब्रह्मपुत्र, पद्मा, मेघना, ये लोग मिल करके यहाँ पे एक बहुत ह्यूज डेल्टा बनाते हैं, एक बहुत ह्यूज डेल्टा फॉर्मेशन करते हैं। तो पूरा अपने मतलब ये लोग स्ट्रीम्स में बढ़ जाते हैं और बहुत ह्यूज ऐसे डेल्टा बनाते हैं, कहाँ पे, जिसको हम लोग बोलते हैं गंगा। दीदी गंगा क्यों बोल रही है? अरे पद्मा तो गंगा का ही डिस्ट्रीब्यूटरी था। ब्रह्मपुत्र, मेघना डेल्टा, एक साथ ऐसा बोलते हैं या फिर गंगा पुत्र ब्रह्मपुत्र ही बोलते हैं, क्योंकि दीदी मेघना तो अल्टीमेटली ब्रह्मपुत्र का ही जो है ट्रिब्यूटरी है, इसलिए कई लोग गंगा ब्रह्मपुत्र बोलते हैं, गंगा ब्रह्मपुत्र मेघना डेल्टा कई लोग बोलते हैं, और कई लोग मेघना शब्द नहीं यूज करते क्योंकि भाई है तो अल्टीमेटली मेघना ब्रह्मपुत्र का ही ट्रिब्यूटरी। मैं कह रही हूं कि कई लोग गंगा ब्रह्मपुत्र डेल्टा बोलते हैं ये डेल्टा को, या कई लोग गंगा ब्रह्मपुत्र मेघना डेल्टा भी बोलते हैं, लेकिन हम लोग मेघना को अलग से क्यों काउंट करें? मेघना तो है अल्टीमेटली ब्रह्मपुत्र का ही ट्रिब्यूटरी, तो अलग से बताने का क्या जरूरत है। और कई लोग इसका फेमस नाम वैसे तुम जानते ही हो, इसका फेमस नाम है सुंदरबन डेल्टा, जानते हो ना सुंदरबन डेल्टा? तो ये सुंदरबन डेल्टा कौन सी रिवर्स बनाती है? यही जमुना, पद्मा, मेघना, ये सारे रिवर्स मिल करके बनाती हैं सुंदरबन डेल्टा। गंगा ब्रह्मपुत्रा डेल्टा या सुंदरबन डेल्टा पूरे वर्ल्ड का लार्जेस्ट डेल्टा है। तो एग्जाम में अगर क्वेश्चन आता है कि वर्ल्ड का लार्जेस्ट डेल्टा क्या है, तो गंगा ब्रह्मपुत्रा डेल्टा या गंगा ब्रह्मपुत्रा मेघना डेल्टा, जो तुम्हारा मन है तुम लिख सकते हो, ठीक है। I hope कि क्लियर हो चुका है ये वीडियो, ठीक है। यहाँ पे एक और पॉइंट है जो मैं बता देती हूँ, मुझे अभी जस्ट याद आया। देखो जस्ट तुम देख पा रहे हो दिबांग, लोहित और संकोश के बीच में ये इलाका है। यहाँ पे एक रिवर आइलैंड फॉर्म हुआ है। देखो आइलैंड क्या होता है मैं बता चुकी हूँ। आइलैंड बेटा सिंपल होता है कि भाई चारों ओर समुद्र है और बीच में कोई ज़मीन है, उसको आइलैंड बोलते हैं। रिवर आइलैंड का मतलब है चारों ओर रिवर है और बीच में कोई ज़मीन है, और ये रिवर आइलैंड रिवर से ही लाए हुए ह्यूज डिपोजिशन के कारण होता है। तो यहाँ पे एक रिवर आइलैंड है जो ब्रह्मपुत्रा रिवर के ऊपर बनी हुई है, जानते हो तुम लोग इसको, माजुली आइलैंड।
इससे रिलेटेड एमसीक्यू कितना इंपॉर्टेंट है मैं बता भी नहीं सकती। एग्जाम में क्वेश्चन आता है कि dash is the largest river island of the world. पूरे दुनिया में जितने भी रिवर के अंदर आइलैंड्स बनते हैं, सबसे बड़ा रिवर आइलैंड कौन सा है? तो अनडाउटेडली इट इज माजुली। और कहाँ पे है, कौन से रिवर पे है ये? ब्रह्मपुत्र रिवर के ऊपर है। ठीक है, बार बार बता रही हूँ डायग्राम इंपॉर्टेंट नहीं है, इंपॉर्टेंट है कि इसको ड्रॉ करो ताकि इसको रख के जब पढ़ो तो बहुत अच्छे से समझ में आए। इसके साथ हम लोगों ने नॉर्थ इंडियन रिवर्स को कम्प्लीटली ख़त्म कर दिया है। ठीक है, आई होप कि तुमको वीडियो अच्छा लगा and thank you so much for watching. Take care, bye.